फिर घटा है भारत का विदेशी मुद्रा भंडार और पाकिस्तान को भी लगा है सात सप्ताह के बाद झटका। जानेंगे आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ बांग्लादेश को जी एस पी नहीं मिलेगा। अब आखिरकार ये हड़कंप अमेरिका ने क्यों मचाया है? बांग्लादेश के ऊपर अमेरिका का कहर क्यों टूट रहा है? Geopolitics में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पिछले सप्ताह ही भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में दस दशमलव सात पाँच अरब डॉलर की भारी कमी हुई। अब बीते अठारह अक्टूबर को समाप्त सप्ताह में भी दो दशमलव एक चार अरब डॉलर की कमी हो गई। अब अपना भंडार घट गया है और घटकर छह सौ अट्ठासी अरब डॉलर रह गया है। इसके पिछले सप्ताह इस दस दशमलव सात पाँच अरब डॉलर की गिरावट हुई थी। हाल के दिनों में ये सबसे बड़ी गिरावट। भारतीय रिजर्व बैंक ने शुक्रवार को ये जानकारी दी। उधर पाकिस्तान के विदेशी मुद्रा भंडार में भी गिरावट हुई है। इससे पहले वहां लगातार सात सप्ताह तक बढ़ोतरी हो रही। आर बी आई के अनुसार अठारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को खत्म हफ्ते में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार दो दशमलव एक छह तीन अरब डॉलर की कमी के साथ छह सौ अट्ठासी दशमलव दो छह सात अरब डॉलर पर आ गया है। इससे पहले वाले हफ्ते में भी विदेशी मुद्रा भंडार में दस दशमलव सात पाँच अरब डॉलर की गिरावट दर्ज की गई थी। ये छह सौ नब्बे अरब डॉलर पर रहा। हाल के समय में मुद्रा भंडार में आई ये सबसे बड़ी गिरावट थी। इससे पहले के सप्ताह में विदेशी मुद्रा भंडार तीन दशमलव सात एक अरब डॉलर घटकर सात सौ एक दशमलव एक आठ अरब डॉलर रह गया था। सितंबर के अंत में विदेशी मुद्रा भंडार सात सौ चार अरब डॉलर के सर्वकालिक ऊंचे स्तर पर पहुंच गया था। भारतीय रिजर्व बैंक के शुक्रवार को जारी आंकड़ों के अनुसार अठारह अक्टूबर को समाप्त सप्ताह में मुद्रा भंडार का अहम हिस्सा मानी जाने वाली विदेशी मुद्रा आस्तियां यानी कि फॉरेन करेंसी एसेट्स तीन दशमलव आठ सात अरब डॉलर घटकर पाँच सौ अंठानवे अरब डॉलर रह गए। डॉलर के संदर्भ में उल्लेखित विदेशी मुद्रा आस्तियों में विदेशी मुद्रा भंडार में रखे गए यूरो, पाउंड और येन जैसी गैर अमेरिकी मुद्राओं के घट बढ़ का प्रभाव शामिल होता है। समीक्षाधीन सप्ताह में गोल्ड रिजर्व का मूल्य एक दशमलव सात नौ करोड़ डॉलर बढ़कर सड़सठ अरब डॉलर हो गया है। विशेष आहरण अधिकार छह दशमलव आठ करोड़ डॉलर घटकर अठारह अरब डॉलर रह गया है। रिजर्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार ये चीजें भारत के आरक्षित भंडार में देखने को मिल रही है। एक सप्ताह पहले तक अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान का विदेशी मुद्रा भंडार लगातार बढ़ रहा था। ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को सप्ताह लगातार सातवां सप्ताह रहा जब विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ा, लेकिन अठारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को समाप्त सप्ताह के दौर साथ वहां के विदेशी मुद्रा भंडार में चौरानवे मिलियन डॉलर की कमी हुई है। अब वहां का विदेशी मुद्रा भंडार सोलह अरब डॉलर रह गया है। हालांकि माना जा रहा है कि ये वो महीने हैं जब कर्ज और ब्याज चुकाने का समय होता है, इसलिए ये गिरावट देखने को मिल रही है। पर आर बी आई ने अभी कारणों को लेकर कोई भी खुलासा नहीं किया है। जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है, वहीं क्या अमेरिका अब पल्ला झाड़ रहा है बांग्लादेश से। आपको बता दूं, बांग्लादेश के सामने सोलह कंडीशंस रखे गए थे और वही सोलह कंडीशंस एक बार फिर से रखे जा रहे हैं। क्या है वो शर्तें जिसकी वजह से बांग्लादेश यहाँ फंसेगा? सबसे बड़ी बात क्या है, अमेरिका विकासशील देश और कम विकसित देशों को कुछ छूट देता है और इस छूट के तहत क्या होता है कि टैरिफ में छूट रहती है कि आप अगर कोई माल बेचना चाहते हैं तो आप वहां पर आसानी से बेच सकते हैं, आपको कम खर्चे पर यहां पर बिक जाएगा। भारत को लेकर भी यही बात कही जा रही है कि भारत को जी एस पी के लिए अगर बात करनी है तो अभी बात करने की कोई जरूरत नहीं है। बिजनेस लाइन की इस खबर को देख सकते हैं। भारत और अमेरिका एक बार फिर से टोटलाइजेशन कर रहे हैं पैक्ट का जी एस पी रीस्टोर करने के लिए। तब तक इंतजार करना होगा जब तक कि अमेरिका का इलेक्शन नहीं हो जाता है। गोयल साहब ने खुद इस बात को कहा है। भारत को भी जी एस पी का बेनिफिट मिलता रहा था, पर अब ये एक बार फिर से चाहते हैं कि ये जी एस पी का इन्हें मिले, पर देखना होगा कि क्या ये सब कुछ संभव हो पाता है, क्योंकि इतनी जल्दी ये चुनाव है, चुनाव के बाद ही जो रिजल्ट आएगा उसके आधार पर ही होगा। वहीं गिटरी की बात करें तो कोई ये जिटरी भारत को ये सजेस्ट करता है कि तुम जी एस पी के पीछे दौड़ना बंद कर दो, बल्कि ये करो कि तुम यहाँ पर व्यापार के मुद्दे पर बात करो, व्यापार को बॉर्डर टू बॉर्डर व्यापार को लेकर आगे बढ़ो। अब बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश के साथ एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। कोई भी किसी को बहुत लंबे समय तक यहाँ मदद नहीं करता है, वही बांग्लादेश के साथ देखने को मिल रहा है। बांग्लादेश को पहले जी एस पी दिया गया था अमेरिका के द्वारा, और आपने देखा होगा कि अमेरिका में अच्छा खासा व्यापार चला। बांग्लादेश का जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री काफी लंबे समय तक यहाँ पर सुचारू रहा और इसने अपने माल को अमेरिका में बेचा। लेकिन यहाँ प्रमुख मार्केट बनने के साथ साथ दो हज़ार बारह तेरह में एक घटना हुई थी और इस घटना के बाद ये देखने को मिला था कि अमेरिका ने जी एस पी का स्टेटस छीन लिया। क्यों छीना था? क्योंकि यहाँ पर दो ऐसी घटनाएं हुई थी जिन घटनाओं के बाद देखने को मिला कि अमेरिका को लगा कि ये यहाँ पर पैसे देना या इस तरीके से छूट देना ठीक नहीं है। मानव अधिकार को लेकर ये मामला था। मामला ये था कि दो हज़ार बारह में ढाका की एक गारमेंट फैक्ट्री में आग लग जाती है। चौबीस नवंबर दो हज़ार बारह को बांग्लादेश के ढाका के बाहरी इलाके में असुलिया जिले में तजरीन फैशन फैक्ट्री में आग लगी और आग में कम से कम एक सौ सत्रह लोगों की मौत की पुष्टि हुई, दो सौ से अधिक लोग घायल हो गए, जिससे ये देश के इतिहास की सबसे घातक फैक्ट्री आग बन गई। आग के कारण निर्धारित नहीं किए जा सके। शुरू में यह माना गया कि बांग्लादेश में अस्सी प्रतिशत फैक्ट्री आग का कारण बिजली का शॉर्ट सर्किट था। व्यापक रूप से आलोचना की गई। एक सरकारी रिपोर्ट ने तोड़फोड़ की कार्रवाई का आरोप लगाया, बिना ये बताए कि इसे किसने किया, क्यों किया। इस आग और इसके जैसे अन्य आग ने बांग्लादेश के श्रमिकों के अधिकार और सुरक्षा कानूनों में कई प्रस्तावित सुधारों को जन्म दे दिया। वैसे आपको बता दूं, यहाँ बहुत सारी बात थी। दो हज़ार नौ में खुलने के समय तजरीन फैशन फैक्ट्री में सोलह सौ तीस कर्मचारी काम करते थे और अलग अलग कंपनियों और संगठनों के लिए T shirt, polo shirt, jacket का उत्पादन करते थे। इनमें U S Marine, Dutch company C and A, अमेरिकी कंपनी वॉलमार्ट, हांगकांग स्थित ली एंड फंक भी शामिल थे। ये फैक्ट्री टूबा समूह का हिस्सा था, जो बांग्लादेश से America, Germany, France, Italy, Netherland में कपड़ों का एक प्रमुख निर्यातक था। इसके ग्राहकों में वॉलमार्ट, कैरेफोर, आईके जैसे कंपनियां शामिल थी। और इस आग के बाद एक और घटना हुई जो दो हज़ार तेरह में हुई, जिसमें राणा प्लाजा कोलैप्स हुआ। चौबीस अप्रैल दो हज़ार तेरह को जब आठ मंजिला राणा प्लाजा वाणिज्य इमारत यहां पर ढह गया। बचाव दल की खोज तेरह मई दो हज़ार तेरह को समाप्त हुई। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं, कहा गया इसमें एक हज़ार एक सौ चौंतीस लोगों की मृत्यु हुई। इमारत से लगभग पच्चीस सौ घायल लोगों को बचाया गया। इसे आधुनिक मानव इतिहास में सबसे घातक जो आर्किटेक्चरल गलती थी वो माना गया। और यहाँ पर भी कहा गया कि यहाँ जो काम करने वाले लोग थे उनके मानव अधिकार का हनन हुआ। इमारत में पांच कपड़ा कारखाने, एक बैंक और अपार्टमेंट भी था। दो हज़ार छह के पूर्व में इसका निर्माण किया गया था। अब यहाँ पर देखने को मिला कि कई सारी चीजें गलत है। अब बांग्लादेश के खुद जो यहाँ पर एडवाइजर के मंत्री हैं, Finance एडवाइजर सलेहुद्दीन अहमद, ये पहुंचे हुए हैं यहाँ अमेरिका और अमेरिका में इन्होंने बातचीत करी। ये वैसे तो I am F से भी बात करने पहुंचे हैं, वर्ल्ड बैंक से भी, लेकिन ये कह रहे हैं कि हमारे यहाँ जिस तरीके से स्थितियाँ हैं, लगता है हमें रिन्यू होने के बाद जी एस पी नहीं मिलेगा। वो जी एस पी देने को तैयार नहीं दिख रहे हैं। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।